जहीं दोस्तों चलिए उस तो बात करते हैं इस question के बारे में ये 2015 में repeated है CDS का The difference between compound interest and simple interest at the same rate of interest R percent per annum on 15,000 for two year is Rs. 96 What is the value of R? यानि examiner ने क्या का कि उसके पास कोई amount था उसने R rate of interest fixed amount पे उसे दे दिया 15,000 रुपे दिये 2 साल के लिए तो वो पूछ रहा है कि वो जो R की जो value है वो क्या है एक बाद आपको ध्यान रखनी पड़ेगी अगर आपके पास में 2 साल के लिए compound interest और simple interest का difference पूछे तो आप एक formula यूज करते है difference is equal to P और ये R का square upon में ये हो जाएगा 100 का square तो ये आपके पास में क्या जाएगा? 2 साल का difference आजाएगा अगर मैं 3 साल की बात कर तो difference is equal to मेरे पास में P और ये मेरे पास में R का square upon में मेरे पास में 100 का मेरे पास में Q आजाएगा और into में 300 प्लस का मेरे पास में R आजाएगा ये मेरे पास में 3 year का formula होगा या तो आप इसको use कर लीजे या आप 2 साल का simple interest निकाले जीए दो साल compound interest निकाले तब उसकी बीच का difference हैगा और अगर 3 साल के लिए निकालना चाहते तो 3 साल का simple interest निकालना पड़ेगा 3 साल compound interest निकालना पड़ेगा तब उसका difference हैगा तो डिफ्रेंस जो है मेरे पास में वो 96 रूपीज है इस कल्टू में प्रिंसिपल कितना मेरे को दे रखा है 15,000 रूपीज दे रखा है 15,000 इंटू में आर का स्क्वेर मेरे पास जाएगा और ये मेरे पास में इस से मेरा ये गया इस से मेरा ये गया ये इधर जाएगा तो मेरे पास कितना पांच ये पंदरा और पांद दूनी दस हो जाएगा तो ये तीन तीन और तीन दूनी छे तो ये जब ये जाएगा तो कितना हो जाएगा मेरे पास में आपका दो दूनी चार और तीन दूनी छे तो आर जाएगा मेरे पास में वो अंडर उटके अंदर मेरे पास में आर आ जाएगा यानि कि कितना आगा मेरे पास में आपका ये अठोटे चोसट यानि कि 8% जो आएगा मेरे पास में वो आर आ जाएगा यानि कि option जो A होगा वो इस question के लिए correct होगा I hope आप सभी के कुछिन समझ माया होगा जय हिंद जय भारत